सब्सक्राइब कीजिए मेस एस्पेशल को और दवाईए इस घंटे को ताकि दैनिक रासी फल की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके नमस्कार मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मेस रासी वालों का आज का दिन यणी की 31 अक्टूबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं शबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके सुवास्त के बारे में दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक आज से पहले बीमार थे जिनका सुवास्त साथ नहीं दे रहा था तो आज के दिन आप चिंता बिल्कुल भी ना करें क्योंकि आज आपके स्वास्त के मामलों में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन अपने खर्चे पर अपने फिजूल खर्ची पर आपको ध्यान देना होगा क्योंकि आगर आप ऐसा नहीं करते हैं अपने फिजूल खर्ची पर अगर आप कंट्रोल नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दोरान धन संपती के मामलों में आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा दोस्तों आप में से जो भी दर्सक, जो भी जातक, नौकरी करते हैं, जौब करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके नौकडी के छित्र में आपके जौब के छित्र में आपको जो भी काम दिया जाए जो भी टास्क दिया जाए तो उस काम को आप मेहनत इमानदाडी और एकागरता के साथ पूरा करने का प्रयास करें वैसे अगर आपके घर-पडिबार की बात करें तो घर-पडिबार के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और सांधार है दोस्तों आज के दिन आपके जीवन में अगर कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या रहता है तो उस पड़ेसानी में सबसे पहले आपके घर पड़िवार के लोग आपकी सहायता करेंगे आपका साथ देंगे तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है छे यणी की सिक्स आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है भुरा और सलेटी दोस्तों आज के दिन अपने समय को बहतर और सान्दार बनाने के लिए आप अशनान ध्यान करने के बाद हनुमान जी की पूजा करें अपने पूजा पाथ से आप बजरंग बली को खुस करने का प्रयास करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदार हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दे और वीडियो को आप हर जगह से यर कर दे, धन्यवाद